जी हाँ दोस्तों, अगर आप भारत के टॉप पाँच में शामिल स्मॉल फाइनेंस बैंकों में से एक बैंक में अपना ज़ीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी बेनिफिशियल साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको AU Small Finance Bank में ज़ीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने की प्रक्रिया को लाइव प्रोसेस के माध्यम से समझाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको बैंक से जुड़ी हर फैसिलिटीज फ्री में देखने को मिल जाती है, जैसे कि वर्चुअल व फिजिकल डेबिट कार्ड की सुविधा, UPI payment, internet banking, chequebook आदि। दोस्तों, आप ऑनलाइन किसी भी बैंक में अपना अकाउंट ओपन करने से पहले उस अकाउंट से रिलेटेड सारे टर्म्स और कंडीशन को अच्छी तरह से समझ लें, उसी के बाद ही उस अकाउंट के लिए अप्लाई करें। मैं आपको इस अकाउंट को ओपन करने के लाइव प्रोसेस के साथ साथ इसके टर्म्स और कंडीशन जैसे कि फीस व चार्ज, बेनिफिट्स, एलिजिबिलिटी आदि को बेहतर ढंग से स्टेप बाय स्टेप समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। तो आइए फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं इस बैंक की थोड़ी सी हिस्ट्री, ताकि आपको इस बैंक के बारे में अच्छी तरह से पता चल जाए। AU Small Finance Bank Bharat का एक कॉमर्शियल बैंक है जो पहले व्हीकल फाइनेंस कंपनी के रूप में काम करता था। लिमिटेड कंपनी के रूप में इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी, लेकिन 19 अप्रैल 2017 को इसे स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट कर दिया गया। इस बैंक के फाउंडर एमडी व सीईओ संजय अग्रवाल है। यह बैंक सेविंग अकाउंट के साथ साथ लोन ऑफर, फिक्स डिपॉजिट व अदर पेमेंट प्रोडक्ट की सेवाएं भी प्रदान करता है। नवंबर 2017 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसे कॉमर्शियल बैंक की सूची में शामिल कर दिया। फुटप्रिंट की बात करें तो भारत में 15 राज्यों व दो यूनियन टेरिटरी में दो मिलियन से अधिक कस्टमर तक इस बैंक ने अपनी पहुंच बना ली है। इसका हेड ऑफिस जयपुर में स्थित है। इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपके पास आधार कार्ड व पैन कार्ड होना जरूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के आज के इस खास वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चैनल का एनालिटिक्स है जो कि बता रहा है कि इस चैनल को सिर्फ दो परसेंट से कम ही लोग सब्सक्राइब करते हैं। बाकी 98% लोग वीडियो तो रेगुलर देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों, चैनल को अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अकाउंट ओपन करने से पहले आइए जान लेते हैं इस जीरो बैलेंस अकाउंट में आपको कौन-कौन से फीचर्स व कौन-कौन से चार्ज देखने को मिलेंगे, लाइक डेबिट कार्ड व अन्य ट्रांजैक्शन पर आपको कितना चार्ज देना पड़ेगा। तो जीरो बैलेंस अकाउंट के लिए आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पर विजिट करना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अकाउंट्स में आ जाना है। अकाउंट्स में आने के बाद यहाँ पर आपको जो है सेविंग अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सिंपल सा नीचे आ जाना है और A U digital saving account इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। बेसिकली इस बैंक का यही एक जीरो बैलेंस अकाउंट है। एक और भी जीरो बैलेंस अकाउंट का आता है बी एस बी डी नाम करके, वो जो है ऑनलाइन नहीं है। तो ऑनलाइन मैं आपको बता देता हूँ कौन सा यहाँ पर आपको जो है अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने से पहले आपको मैं इसके फीचर्स, बेनिफिट्स व इसके कौन कौन से चार्ज है वो आपको मैं बता देता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसके अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है। फीचर्स में सबसे पहले बात करते हैं इसके यहाँ पर हाई इंटरेस्ट रेट की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो है सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाएगा, जो कि अभी तक मैंने दो वीडियो ऐसे कवर किए जिसमें यहाँ पर आपको जो सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है और आपका इंटरेस्ट जो होता है वो हर महीने आपका जो है अपने बैंक बैलेंस में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। उसके बाद नो मिनिमम बैलेंस का भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट यहाँ पर होने वाला है, कोई भी आपको मेंटेनेंस चार्ज देखने को नहीं मिलेगा।
उसके बाद यहाँ पर आपको एक फीचर्स ए डेबिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है रुपए का प्लेटिनम डेबिट कार्ड देखने को मिल जाएगा, जिस पर यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑफर भी आपको देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर status of the art digital banking की। तो यहाँ पर आप चौबीस इंटू सात घंटे इस बैंक को एक्सेस कर पाओगे, यहाँ पर ट्रांसफ़र कर पाओगे। उसके बाद सबसे बड़ी बात एक्सटेंडेड बैंकिंग आवर्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ज़्यादातर सरकारी और प्राइवेट बैंक में चार बजे तक ही काम कर पाते हो, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं आप जो है छः बजे जाकर भी इस बैंक में अपना काम करवा सकते हैं। तो इससे ज़्यादा यहाँ पर आपको जो है और यहाँ पर कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। आप छः बजे जाकर भी अपने बैंक में अपना जो भी काम है वो कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं इसके बेनिफिट्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं benefits of digital saving account में यहाँ पर आप बैंकिंग एट योर कन्वेंस, आप जब चाहो बैंकिंग को यूज कर सकते हैं। उसके बाद चौबीस इंटू सात ऑनलाइन ट्रांजैक्शन आप कर सकते हैं, लाइक मोबाइल रिचार्ज या एनी अदर किसी प्रकार का आप ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं तो आप चौबीस इंटू सात घंटे तक कर सकते हैं। पेपरलेस बैंकिंग यहाँ पर होने वाला है, कोई भी यहाँ पर आपको जो है फॉर्म वगैरह नहीं भरना पड़ता है। उसके बाद wide range production product and service की यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है free of charger fund transfer का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आप अनलिमिटेड IMPS, RTGS और नेफ्ट के माध्यम से फंड ट्रांसफर भी कर पाओगे।
उसके बाद
फ्रेंड्स हम बात कर लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपकी उम्र अठारह साल से ऊपर है तो आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। अगर आप अठारह साल से कम है तो इसमें जो एक माइनर अकाउंट का भी आता है, आप कहोगे तो मैं उसका भी वीडियो बना दूंगा, तो वो आप अकाउंट खोल सकते हैं। उसके बाद इसके डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको शुरुआत में बता दिया है कि आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना ज़रूरी है। अब बात करते हैं इसके सबसे मेन टॉपिक के बारे में, जो कि है इसके फीस व चार्ज के बारे में। फीस और चार्ज यहाँ पर आपको दे नहीं रखा है, तो मैंने एक इसके लिए अलग से पीडीएफ डाउनलोड कर दी है। पीडीएफ में हम देख लेते हैं इसके यहाँ पर आपको चार्ज आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिजिटल सेविंग अकाउंट आपको दे रखा है और जैसे हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताएगा बता दिया गया है, मैंने आपको बता दिया शुरुआत में। अब इसके बारे में बात करते हैं चार्ज के बारे में। तो मिनिमम एवरेज मंथली बैलेंस की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, पूरा नील है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं fees of non maintenance balance की भी यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का कोई जो है नॉन मेंटेनेंस बैलेंस यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको कौन कौन से फ्री सर्विस दे रखी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं इसके अनलिमिटेड डेबिट कार्ड ट्रांजैक्शन के बारे में। तो आप जो है AU bank के एटीएम से अनलिमिटेड डेबिट कार्ड से ट्रांजैक्शन कर पाओगे। उसके बाद बात करते हैं कैश विड्रॉल के बारे में। तो आप AU bank के किसी भी बैंक ब्रांच में जाकर हैं कैश विड्रॉल कर सकते हैं। ये, ये सारा कुछ आपको रहेगा वो फ्री रहेगा। उसके बाद बात करते हैं हम अनलिमिटेड ऑनलाइन पेमेंट की, जैसे आप RTGS, NEFT, IMPS, UPI और इंट्रा बैंक फंड ट्रांसफ़र की, तो यहाँ पर आपको जो है पूरा फ्री में मिलने वाला है। उसके बाद बात करते हैं हम अनलिमिटेड डीडी At AU bank location, ये भी आपका जो है फ्री में मिलने वाला है। स्टॉप चेक, आप जो है नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से अपना चेक को स्टॉप कर पाओगे, इसके लिए कोई चार्ज नहीं देखने को मिलेगा। उसके बाद local and out station cheque collection आपको एट AU bank location पर देखने को मिल जाएगा फ्री में। ATM deadline due to insufficient fund जैसे जो चार्ज करता है यहाँ पर आपका कोई भी चार्ज नहीं कटेगा। फ्री में पाँच ट्रांजैक्शन आपको एक मंथ महीने के लिए मिलते हैं अगर आप दूसरे बैंकों के एटीएम से पैसे निकालते हैं। Free up to in R एक लाख रुपए per month cash deposit at any branch, यानी कि कई बैंकों में क्या होता है कि आपको जो है कैश डिपॉजिट करने पर भी चार्ज लगाया जाता है। जैसे इसमें यहाँ पर आपको जो है एक लाख रुपए आप जो है महीने में कर पाओगे बिना किसी चार्ज के। और जो पिछला वीडियो बनाया था उज्जीवन का, उसमें ढाई लाख रुपए था, उसके बाद आपको जो है चार्ज देना पड़ता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ईमेल स्टेटमेंट आपको चाहिए तो वो यहाँ पर आपको जो है हाफ ईयरली और पूरा ईयरली आपको जो है फ्री में देखने को मिल जाता है। ऑफकोर्स यहाँ पर मंथली भी आपको यहाँ पर ईमेल स्टेटमेंट आपको फ्री में देखने को मिल जाता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसके डेबिट कार्ड पर यहाँ पर आपको कौन कौन से चार्ज देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कार्ड टाइप के बारे में। तो यहाँ पर आपको जो है कार्ड मिलने वाला है वो रुपये का प्लेटिनम कार्ड देखने को मिलेगा। उसके बाद इसके एनुअल फीस की बात करें तो यहाँ पर आपको एक सौ पचास रुपये एनुअल फीस देना पड़ेगा। शुरुआत में पहले साल के लिए फ्री होता है, कहीं कई बार अगर आपका चार्ज यहाँ पर नहीं भी लिया जाता है, लेकिन कई बार लिया भी जाता है। तो यहाँ पर मैं कंफर्म नहीं हूँ, आप बैंक में जाकर इसका पता कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पर आपको डेढ़ सौ रुपये बताया गया है, लेकिन मैंने कईयों को पूछा है तो एक साल के लिए फ्री होता है, बाद में आपको जो है डेढ़ सौ रुपये देना पड़ता है। Transaction at other bank ATM within India की बात करें तो यहाँ पर आपको मैंने बता दिया पाँच फ्री ट्रांजैक्शन आपको मिलने वाले हैं एक महीने के बाद। और उसके बाद अगर आप करते हैं तो बीस रुपया पर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और आठ रुपया पर नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। फाइनेंशियल मतलब पाँच सौ रुपये से ज़्यादा और नॉन फाइनेंशियल मतलब पाँच सौ रुपये से कम। Transaction at other bank outside India की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है सौ रुपया देना पड़ेगा अगर आप पाँच सौ रुपये से अधिक ट्रांजैक्शन करते हो अदर बैंक एटीएम से, और उससे कम करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है पच्चीस रुपये आपको चार्ज देना पड़ता है। उसके बाद बात करते हैं एटीएम डिक्लाइंस कर देता है कि अगर आपके बैंक में अकाउंट जो अमाउंट नहीं है तो यहाँ पर आपको जो है पच्चीस रुपये का आपको जो है चार्ज लगने वाला है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान देना है अगर आप दूसरे बैंकों के एटीएम से जो है विड्रॉल करते हैं। उसके बाद बात करते हैं replacement of lost stolen card. अगर आपका कार्ड खो जाता है तो यहाँ पर आपको जो है एक सौ पचास रुपये का अलग से चार्ज देना पड़ता है। तो ये थे इसके डेबिट कार्ड पर चार्ज, और भी इसके अंदर चार्ज दे रखे हैं। मैं आपको मेन मेन चार्ज है वही बताऊंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं और भी चार्ज के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कैश डिपॉजिट के बारे में बताया गया है। तो आप किसी भी ब्रांच में जाकर कैश डिपॉजिट कर पाओगे। तो कैश डिपॉजिट कितना कर पाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लाख रुपए पर महीना आप जो है फ्री में कर पाओगे। उससे ज़्यादा करते हैं तो यहाँ पर आपको एक हज़ार रुपये पर चार रुपये आपको अतिरिक्त देना पड़ता है। इस बात का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको एक लाख रुपये जो है वो आसानी से आप जो पर मंथ कर पाओगे फ्री में। NEFT RTGS and IMPS carried out at branch करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है दस रुपये पर ट्रांजैक्शन के हिसाब से आपको चार्ज किया जाएगा।
उसके बाद पिकअप डिलीवरी वगैरह सारा कुछ चार्ज यहाँ पर आप देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर आपको और कुछ इसके अंदर चार्ज देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं डीडी वगैरह का चार्ज और चेकबुक इश्यू का चार्ज, और भी यहाँ पर आप देख सकते हैं एड हॉक अकाउंट स्टेटमेंट अगर आप अपने एड्रेस पर मंगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जो है पचास रुपये का चार्ज यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और भी इसके अंदर चार्ज दे, दे रखे हैं, आप जो है इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ का लिंक आपको जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर टर्म और कंडीशन देखने को मिल जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर सारे इसके फीचर्स, चार्ज, एलिजिबिलिटी सारे यहाँ पर मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं कि आपको इस अकाउंट के लिए अप्लाई कैसे करना है। तो इस अकाउंट को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, उस पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाई नाउ वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो हम थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर लेते हैं। जैसे वेट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको apply now to get started वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अपना प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है कि आप क्या करवाना चाहते हैं। सेविंग अकाउंट आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। जैसे ही मोबाइल नंबर डालोगे उसके बाद सिंपल सा आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरीफाई पर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद सिंपल से आपको जो वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। अगर आपका पाँच मिनट में ओटीपी नहीं आता है तो सिंपल से आपको जो है रीसेंड ओटीपी वाला जो है ये ऑप्शन आपका जो यहाँ पर ब्लू हो जाता है, इस पर आप क्लिक करके आप अपने ओटीपी को दोबारा मंगवा सकते हैं। तो फिलहाल हमारे पास ओटीपी आ चुकी है और वेरीफाई कर देते हैं। जैसे आप वेरीफाई करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, हालांकि इसकी वेबसाइट काफ़ी स्पीड चलती है। तो सबसे पहले यहाँ पर इसको अलाउ कर देना है लोकेशन को। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ बातें बताई गई है वो यहाँ पर आपको ध्यान देनी है। मैं आपको जूम करके बता देता हूँ। यहाँ पर आपको पास ओरिजिनल कार्ड और आधार कार्ड में अपना मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए जिस पर आपका ओटीपी प्राप्त होगा। और यहाँ पर आपको ब्लैंक वाइट पेपर आपके पास रखना है, पेन भी साथ में रखना है और यानी कि अपना पुराना अगर इस बैंक में अकाउंट है तो उसका भी आपको जो है डिटेल्स आपके पास में रखनी है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो सर्विस अवेलेबल रहेगी वो सुबह आठ से शाम को आठ बजे तक वीडियो कॉल कर पाओगे, यानी कि अपना बैंक अकाउंट वीडियो कॉल के माध्यम से ओपन कर पाओगे। यहाँ पर आपको जो अपना पैन नंबर डालना है और यहाँ पर आपको चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर पैन नंबर डाल देता हूँ। जैसे आप पैन नंबर डालोगे तो अपना यहाँ पर डिटेल शो करने लग जाएगा। चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद सिंपल सा आपको जो है प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो आपके सामने अपना यहाँ पर आपको आधार कार्ड वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड डाल देना है। आधार कार्ड डालने के बाद सिंपल सा आपको जो है चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पर आधार कार्ड डाल देते हैं, चेक बॉक्स पर क्लिक कर देते हैं। गेट ओटीपी पर आपको क्लिक करना है तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ जाएगा। जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है वो यहाँ पर ओटीपी आपको डाल देना है। जैसे आप ओटीपी आओगे ओटीपी आने के बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको डाल देना है। डालने के बाद सिंपल सा आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर देना है। बेसिकली यहाँ पर हम जो अकाउंट ओपन कर रहे हैं वो वीडियो केवाईसी वाला करने वाले हैं। अगर आप वीडियो केवाईसी वाला नहीं करना चाहते हैं तो आप कॉल करके भी अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले इसके अंदर जो बातें बताई गई मैं आपको बता देता हूँ। आपको जो है ओरिजिनल पैन कार्ड तैयार रखना है और ब्लैंक पेज आपको तैयार रखना है सिग्नेचर वेरिफिकेशन के लिए। उसके बाद हम जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो है click here to complete the application by yourself आपको देखने को मिल जाएगा। इस फॉर्म को सबसे पहले भरना है। उसके बाद आपको जो है वीडियो केवाईसी के लिए अभी अब अगर आप वीडियो केवाईसी करवाना चाहते हैं तो कर सकते हैं या फिर इसको शेड्यूल कर सकते हैं। अगर आप कल या परसों करवाना चाहते हैं तो करवा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो एक फॉर्म कंप्लीट करना पड़ता है उसके लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके आधार कार्ड वाली डिटेल्स यहाँ पर आपके सामने शो हो जाएगी, जिसे हम पर्सनल डिटेल्स के रूप में जान सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो जो डिटेल्स भरी हुई है वो तो आपको भरनी नहीं है, और जो नहीं भरी हुई जैसे ईमेल आईडी और यहाँ पर आपको जो मैरिटल स्टेट आपको डालना है, जो भी आप सिंगल मैरिड वो डाल देना। उसके बाद अल्टरनेट मोबाइल नंबर आपके पास है तो वो डाल देना, वरना ज़रूरी नहीं है। उसके बाद जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको अपने माताजी का नाम यहाँ पर आपको डालना है और परमानेंट एड्रेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और उसमें यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो है डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर देना है। ये सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको जो है कम्युनिकेशन एड्रेस देखने को मिल जाएगा। अगर आप आधार कार्ड वाला सेम रखना चाहते हैं तो सेम रख सकते हैं, अदर आपको ऐड करना है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको जो है ऐड ए नॉमिनी वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, अपनी नॉमिनी का नाम यहाँ पर आपको ऐड करना है जो भी आप ऐड करना चाहते हैं। उसके बाद नॉमिनी का आपके साथ क्या रिलेशनशिप है वो आपको डालना है। नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ डालना है, नॉमिनी का यहाँ पर आपको एड्रेस डाल देना है। अगर आपका नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर सारे इस फॉर्म को भर देता हूँ। जैसे यहाँ पर फॉर्म को भरेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो पहला वाला फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब जो है दूसरे वाले इनकम डिटेल्स वाले फॉर्म पर आ गए हैं। तो यहाँ पर आपको जो है अपना सबसे पहले ऑक्यूपेशन आपको डाल देना है कि आप क्या काम करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, सैलरीड है, या आप स्टूडेंट है, या आप बेरोजगार हैं, या आप पॉलिटिशियन है, जो भी है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। नीचे यहाँ पर आपको एनुअल इनकम डालनी है कि आपकी एक साल में कितनी इनकम हो जाती है, जो भी होती है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। और F A T C A declaration में आपको नो सेलेक्ट कर देना है अगर आप जो है दूसरी कंट्री से नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो है इनकम डिटेल्स वाला जो फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको अकाउंट डिटेल्स वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है अकाउंट सेलेक्ट करना पड़ता है, कौन सा आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं A U digital saving account हम जो है ओपन करते हैं, इसको यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके जितने भी बेनिफिट्स है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। हालांकि मैंने आपको शुरुआत में बता दी है तो वापस से मैं आपको नहीं बताऊंगा।
उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं एक रंगीन आपको जो है डेबिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। इस प्रकार का आप debit card, virtual debit card की आपको देखने को मिल जाएगा और फिजिकल भी आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे आपको चेक बॉक्स वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप चेकबुक मंगाना चाहते हैं तो इसको यहाँ पर ऐसे ही छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको फाइंड एज नियर यू, यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको जो है अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ब्रांच सेलेक्ट कर देना है। जैसे आप ब्रांच सेलेक्ट करोगे तो आपके नज़दीकी ब्रांच का ऑप्शन यहाँ पर आपको एड्रेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद सिंपल सा आपको नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो हमारा जो सिंपल सा ये जो फॉर्म हमने लगाया था वो सिंपल सा यहाँ पर आ जाएगा। आपको यहाँ पर फंड ऐड करना है, अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आपको सिंपल सा यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपने जो भी डिटेल्स डाली है उसका एक फॉर्म जो है तैयार हो चुका है। अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हैं, कुछ गलती हो चुकी है तो एडिट भी कर सकते हैं। फिलहाल हमारे फॉर्म में किसी भी प्रकार की गलती नहीं है। तो सिंपल सा यहाँ पर आपको जो नीचे आ जाना है, नीचे आओगे तो यहाँ पर आपके सामने जो चेक बॉक्स वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सबसे नीचे वाला, उस पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। ऊपर वाले ऑप्शन को नहीं छेड़ना है। अगर आपके जो है सब्सिडी वगैरह इस अकाउंट में करवाना चाहते हैं तो ये आपको क्लिक करना है, वरना आपको जो है यहाँ पर सिंपल से आपको जो है प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर आप जैसे ही कंफर्म करोगे तो किसी भी प्रकार की चेंज यहाँ पर आप नहीं कर पाओगे। तो फिलहाल हमने सारा कुछ सही डाला है तो कन्फर्म पर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप कन्फर्म पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर सिंपल सा हमने जो फॉर्म सबमिट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है वीडियो केवाईसी वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। वीडियो केवाईसी में यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप अभी वीडियो केवाईसी करवाना चाहते हैं तो अभी के लिए कर सकते हैं। अगर आप शेड्यूल करना चाहते हैं, मतलब आप कल परसों जब भी आपको टाइम मिले उस समय आप जो है वीडियो केवाईसी कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो सिंपल सा यहाँ पर आपको जो है डेट सेलेक्ट करनी है, कौन सी डेट में आप जो वीडियो केवाईसी करवाना चाहते हैं। तो डेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको जो है टाइम स्लॉट आपको जो है सेलेक्ट करना पड़ता है। जैसे आप सुबह से नौ से शुरू कर सकते हैं, बाकी नौ से बारह या एक से दो इस बीच बीच में आप जो है फ्री रहते हैं उसको यहाँ पर आप कर सकते हैं। सिंपल से आपको जो कन्फर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कन्फर्म पर क्लिक करोगे तो आपको जिस टाइम आपने जो है वीडियो केवाईसी के लिए अपना बुक करवाया है उस समय आपको जो है कॉल आ जाएगी। कॉल आने के बाद आपको एक लिंक दिया जाएगा, उस लिंक पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपका जो वीडियो केवाईसी शुरू हो जाएगी। तो आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और खाली पेज ये आपको तैयार रखना है। तो तैयार रखोगे आपका सिंपल सा पाँच मिनट के अंदर वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी। जैसे ही आपकी वीडियो केवाईसी कंप्लीट होगी तो आपको विदिन जो है एक दिन के अंदर जो है सारा अकाउंट यहाँ पर जो है कंप्लीट ओपन हो जाता है। आप बैंक में जाकर इसकी जो है जो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जैसे डेबिट कार्ड वगैरह वो यहाँ पर आप प्राप्त कर सकते हैं। हालांकि आपको जो डेबिट कार्ड वो सात दिन के अंदर आपके एड्रेस पर आ जाता है। तो इस प्रकार से जो है इस बैंक में आप जो है अपना सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जो कि पूरा जीरो बैलेंस अकाउंट होने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।